पहले कोलकाता फिर महरास्टर का बदलापूर और अब महरास्टर का ही अकोला जी हाँ लगातार हमें आपके सामने आना पड़ रहा है ऐसी घटनाओं को लेकर जिन घटनाओं के बारे में बात करना ना हमें पसंद है और ना ही उन घटनाओं के बारे में सुनना आपको लेकिन घटनाएं हो रही हैं तो हमें बात भी करनी होगी आपको सुदना भी होगा ठाने में दो मासूम बच्चों के साथ गलत हरकत के बाद अब महराश्टर के ही अकोला में एक ऐसा मामला आया जिसने सभी को सद्मे में ला दिया है सद्मा ये मैं इसले कह रही हूँ क्योंकि ये स्कूल कैमपस में हुआ है वो भी एक नहीं दो नहीं बलकि कई छात्राओं के साथ किसने किया है आरोप लगा है स्कूल के ही टीचर पर और ये कोई आज और कल का मामला नहीं है बलकि बच्चों ने इस बात को बताया कि जो टीचर है वो लगातार पिछले कई महिनों से इन बच्चों को गलत फिल्म दिखा रहा था गलत कंटेंट दिखा रहा था और उन्हें गलत तरीके से चूने की कोशिश कर रहा था अकोला में ये मामला जिला परिशद के एक स्कूल में हुआ है और जहां बच्चों ने एक फंक्शन के बाद इस बात की जानकारे दूसरे टीचर्स को दी और अब आरोपी टीचर प्रमोध मनोहर के खिलाफ शिकायत की ये बच्चिया आठवी क्लास में पढ़ती है और छे चात्राएं हैं जिरो ने इस बात की शिकायत की है कि जो टीचर प्रमोध है वो इन्हें गलत तरह की फिल्में दिखा कर इनके साथ गलत हरकते कर रहा था गलत तरीके से इन्हें चू रहा था चात्राओं की शिकायत पर पुलिस ने टीचर को अरेस्ट कर लिया है लेकिन बता दे आपको की महरास्ट में बीते 15 दिन में बच्चों से छेड़ खाने के तीन अलग-अलग मामले सामने आ चुके हैं मामले लगातार सामने आ रहे हैं कारवाई की बात कहीं जा रही है लेकिन जब तक एक मामले में कारवाई होती है दूसरे मामले में दूसरे जगह से एक घटना एक और सामने आ जाती है 13 अगस्ट को बदलापूर के आदर्श स्कूल में 23 साल के सुई पर अक्षे शिंदे ने 3 और 4 साल की दो बच्चों के साथ गलत काम किया यौन शोशन किया अक्षे शिंदे को गरफतार कर लिया है वहीं 20 अगस्ट को अकोला के जिलापरशित के स्कूल में 8 वी क्लास की बच्चे के साथ टीचर ने गलत हरकत की टीचर को अरेस्ट कर लिया गया है तो वहीं 21 अगस्ट को मुंबई के नागपाड़ा इलाके में जुमके बेचने वाले एक शक्स में 8 साल की बच्ची के साथ छिड़खाने की उसे गलत तरीके शुआ कोलकाता में लेडी डॉक्टर के साथ दरंदगी के बाद जिस तरह से पूरे देश में उबाल है उसके बाद एक के बाद एक और घटनाए अलग-अलग जगहों से सामने आ रही है मध्यप्रदेश में भी एक ऐसा ही मामला सामने आया जहां बुरहानपुर में एक लड़की अपनी मां के साथ बस में सफर कर रही थी उसके साथ छिड़खानी हो जाती है इसके लावा एक विद्वा महिला के साथ ग्यांग रेप का मामला सामने आया जिसमें छे लोगों को पकड़ा गया है और उन छे आरोपियों में से एक नाबालिक भी है तो एक के बाद एक मामले सामने आ रहे हैं सवाल घुमफिर के यही उठ रहा है और वो इस तरह मानसिक उत्पिरन का शिकार होते हैं तो एक के बाद एक इस तरह के मामले यहां जो कांसलर्स हैं वो कहते हैं इस बात के जरूरत पर जोड देते हैं कि हम अपनी बेटियों को, अपनी बच्चों को, इस देश की लड़कियों को एक सुरक्षित बातावरन दे तो ऐसे में सिर्फ बच्चों को ही ट्रेन करने की आवशक्ता नहीं है ट्रेन हमें अपने बच्चों को भी करना होगा अपने बेटों को भी करना होगा खुद्धान मंत्री ररेंदर मोदी ने लाल के लिए से आपको याद होगा कि भाशन के दौरान कहा था कि लोग सिर्फ अपनी बच्चों से ही पूछते हैं कि वो कहा थी, कहा रह गई, क्यों लेट हो गई लेकिन हमें अपने बच्चों से भी याने की बेटों से भी पूछना होगा कि वो बाहर क्यों जा रहे हैं, इतनी रात में क्यों जा रहे हैं, कितने लोग हैं और आवशक्ता क्या है बाहर जाने की याने की सीधा मतलब ये है कि बेटों पर भी लगाम लगाने की आवश्चकता है गुड टच और बैट टच देने के अलावा हमें अपनी बेटियों को साहस देना होगा कि पहली बार ही जब उनके साथ कोई गलत हरकत करता है तो वो उस घटना को लेकर अपना विरोध दर्ज कराए होता क्या है जो मनचे किस से बताते हैं कि घर में हम अपनी बेटियों के कंडिशनिंग वैसी नहीं कर पाते हैं तो अक्सर वो गलत हरकत होने पर उसका विरोध दर्ज नहीं करा पाती है उतनी मजबूती से तो ऐसे में सामने वाला बार बार उस बात का फाइदा उठाता है बेटियों की खामोशी का दुरपयोग करता है तो हमें घर सही अपनी छोटी बच्चे को इस बात के लिए तयार करना होगा कि वो मानसिक तोर पर इतनी मजबूत रहें यह साहस दिखा पाए कि वो विरोध दर्ज कराएं और साती पहली बार ही चाहें वो कोई भी हो उनका अपना कोई परिचित हो अपना उनका कोई रिष्टदार हो या कोई बाहर का शक्स हो जैसे ही गलत हरकत करता है वो इस बात की जानकारी अपने माता पिता को अपनी मा को या अपने स्कूल की टीचर को दे जिम्मदारी यहाँ पर स्कूल के टीचर्स की भी बनती है कि वो देखे कि स्कूल कैमपस में बच्चियां खुद को comfortable पा रही है नहीं पा रही है और बच्चों के साथ इस तरह के कोई हरकत ना करे इस बात को लेकर भी जिम्मदारी बतौर समाज हम सब की बनती है महराष्टर के ठाने में जो बदलापूर में हुआ जिसके बाद हमने देखा कि उग्र प्रदर्शन वहाँ लोगों ने किया स्कूल कैमपस में तोरफोर की इसके लावा लोकल रेलवे ट्रैक पर भी पठ्रियों पर पहुँच गये थे लोग वहाँ पत्राव किया गया और वहाँ पुलिस को हलके बलका सिमाल भी करना पड़ा क्योंकि यहाँ पर भीड उग्र हो रही थी लगातार प्रदर्शन कर रही थी नराज की इस बात को लेकर थी कि स्कूल प्रवंदर ने मामले को रफ़दफा करने की कोशिश की थी कोलकाता में भी जिस रहा से हुआ सुप्रीम कोर्ट ने उसको लेकर सक्त तिपड़ी की है कहा कि पुलिस ने क्यूं एफ़ाई यार धर्श करने में देरी गई तीन घंटे तक उस लेडी डॉक्टर का शव सेमिनार हॉल में पड़ा रहा जहां पर बाकी के डॉक्टर्स बाकी का स्टाफ उस शव को देखने के लिए वहां पहुंसा रहा इस बात को जानने के बावजूद कि वहां किसी और की मौझूदगी उस घटनासल में सबूतों के साथ छेर खानी हो सकती है सबूतों को नश्ट करने का काम कर सकती है उसके बावजूद भी वहाँ पर भी आर्जिकर मेडिकल कॉलेज में भी प्रशासन देश जागा मामले को रफा रफा करने की कोशिश की पहले लड़की के माता-पता को बताया कि उनकी बैठी ने सुसाइट किया है और पहली चाहिए हैं यही एक बड़ी वज़ा है कि लगातार इस अरहे सामने आ रहे हैं सोचना आपको भी होगा सोचना हमको भी होगा कि आखर हम बतार समाज कहां गलत जा रहे हैं